बच्चन पांडी के लिए जसल मेर की ओडान भरेंगे अक्षे कुमार और कृति सेनन अक्षे कुमार एक व्यस्तक्तर रहे हैं अगस्त महीने में स्कॉट्लैंड में बेल बॉटम की शूटिंग खत्म करने के बाद अभिनेता ने सिटी स्टूडियो में अपनी आगामी पीरियड ड्रामा परित्वीराज पर काम फिर से शुरू कर दिया है वही यह साल खत्म होने से पहले वे आनन देल राय की लव स्टोरी अत्रंगी रे समाप्त करेंगे और कोरोनो वायरस महामारी के बीच अपनी चौथी फिल्म के साथ नए साल की शुरू आप करेंगे साजिद नाडियाड वाला की बच्चन पांडी की शूटिंग जनवरी से शुरू होगी और मार्च तक जारी रहेगी यह अभिनेता का अपने निर्माता मित्र के साथ दस्वा सहयोग है एक सूत्र ने खुलासा करते हुए बताया अक्षे जल्द अभिनेत रिकृती सेनन, निर्देशक फरहाद सामजी और युनिट के बाकी सदस्यों के साथ दो महीने के मैरा थन शेड्यूल के लिए चार्टर में जैसलमेर के लिए उडान भरेंगे जिसके दोरान बेवास्तवेक स्थानों पर शूटिंग करेंगे पिछले महीने, प्रोडक्शन टीम ने सभी आवश्यक परमिशन ले ली है और सभी सरकारी दिशानिर देशों को ध्यान में रखा गया है और शूटिंग लोकेशन को फाइनल कर दिया गया है अक्षय, साजेद, कृती और फरहाद का पिछला कॉलिबरेशन 2019 की पीरियड कॉमेडी हाउस फुल्टार की शूटिंग भी गोल्डन सिटी में हुई थी और सूत्रम ने बताया कि इस फिल्म के कई क्रू सदस्य बचन पांडे में भी शामिल है पूरी टीम एक साथ सूरिय गड़ा होटेल में रुकेगी और वहाँ कुछ इंडोर सीक्वेंस शूट किया जाएंगे फिल्म में कुछ विस्तृत एक्षन द्रिश्य भी हैं और देश भर से टीमें उस शूटिंग शेडूल के लिए क्रू में शामिल होंगी हीरो पंतिदों के साथ बच्चन पांडी की शूटिंग शूरू करने वाली साजिद नाडियार्ट वाला प्रड़क्शन से पहली दो फिल्में है और फिल्म निर्माता ने मुंबई से डॉक्टरों सहित एक विशेश टीम को शामिल किया है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके की कोविट सुरक्षा के सभी प्रोटोकॉल का सावधानी पूर्वक पालन हो रहा है एक नो कॉन्टाक्ट सेट बनाने के लिए सरकार द्वारा जारी की गई एसोपी के तहत फिल्म की टीम एक एक सटेन सीव वरकर शॉप से गुजरेगी सभी कलाकार और क्रू मेंबर्स को दिसंबर के अन तक एक अनिवारे कोविट टेस्ट करवाना होगा और क्रू को शूटिंग से तीन दिन पहले क्वारंटीन किया जाएगा दो डॉक्टर क्रू के साथ मुंबई से जैसलमेर के लिए उडान भरेंगे और उन्हें शूटिंग स्थल पर तैनात किया जाएगा जैसलमेर में विशेश मेडिकल रूम बनाया जाएगा और प्रत्येग लोकेशन को शूट से एक दिन पहले से इनिताइज किया जाएगा स्तोत्र ने साजह किया सूत्र ने आगे बताया अक्षय एक अन्य दिल्चस्प स्क्रिप्ट की तलाश में है उनके गेट अप में प्रोस्थेटिक्स का इस्तिमाल किया जाएगा जिसकी एक जलक जनवरी 2020 में सामने आए आखरी पोस्टर में देखने मिली थी